आज की वीडियो आप सबी के लिए बहुत ही beneficial होने वाली है इसलिए इस वीडियो को लास तक जरुर देखेगा क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं medical basic knowledge देने वाला हूँ आप medical knowledge basic knowledge में क्या जानना चाहते हैं basically normal vital science पता होने चाहिए हमारे general information of anatomy पता होना चाहिए हमारे chemical names और vitamins के बारे में पता होना चाहिए important pH value क्या होती है fluid of choice क्या होता है weight of human body organs क्या होते है तो इन सबी चीजों के बारे में बात करेंगे तो आईए शुरू करते हैं नॉम्मर बाट है science में हमारे सबसे पहले बात करते हैं हम temperature की हमारे जो temperature होता है वो 37 degree Celsius से लेके और अगर फेरेंट हाइट में देखा जाए तो 98.6 होता है pulse rate जो देखी जाए तो 72 beats होती है per minutes में respiration rate अगर देखा जाए तो 18-22 बार हम सास लेते हैं एक मिनट में blood pressure जो होता है हमारा 120 by 80 mmHg प्रेशर में होना चाहिए और जो blood sugar होती है वो 120 md per dl होनी चाहिए और हमारा जो oxygen लेवल होता है वो 95-100 % के अंदर होना चाहिए अब हम बात करने वाले हैं जनरे information of anatomy के बारे में तो हम बात करते हैं बहुत ही इंटेशनी टॉपिक है मजाएगा देखे टोटल पॉंसी नहीं बॉड़ी कितनी होती है 206 होती है टोटल मसल्स कितनी होती है छह सो उन्तालिस होती है river of life क्या होता है हमारा blood होता है largest organ क्या है हमारा hydroogran gland क्या होती है हमारी thyroid होती है smallest shell कौन सी होती है वह हमारा male sperm होता है largest shell कौन सी होती है वह हमारी female ova होती है numbers of pump हमारे heart में कितने होते हैं दो होते हैं number of chromosome 23 pairs में होते है numbers 46 होते है blood bank of human body क्यों सी होती है बाई ? बताओ 躍व इस्क्राओं के वारे में देखियों ए जो हता है वह सी क्या होता है आस फैर से अर्फ के वारे में तो आप विटामिन B2 जो होता है, राइबो फ्लेवर्म होता है, विटामिन B3 जो होता है, नायोसाइन होता है, विटामिन B5 जो होता है, पेंटो थैनिक एसिड होता है, विटामिन B6 जो होता है, पाइरोडीन होता है, विटामिन B7 जो होता है, बायोटीन होता है, हमारे हेर्स के वेल्यू मिंद बात करते हैं तो 7.2 से 8 तक होता है अगर सीमन की बात करते हैं तो 7.2 से 8 तक और हमारी वजाएना का 3.8 से 0.5 तक तो आप देखा जाए तो हमारे ये सारे pH वेल्यूज होती है अब फ्लूड ऑफ चॉइस के बारे में बात करते हैं अब हमारी क्या अगर किसी का जल जाता है तो उसको रिंगल लेक्टेड चलाया जाता है किसी को डाइरिया हो जाता है तो 1-2% नॉमनस लाइन चलाया जाता है हेड इंजिरी हो जाये तो इसको आरल और आरण जोना चड़ाया जाये गा और विट बी टी मतला नॉमनस लाइन चलाया जाये गा अब हम बात करते हैं हमारा weight of human body organs के बारे में हमारे और अर्गन का वेच हितना होता है तो हमारे जो ब्रेन होता है वो 1250 ग्राम से लेकर 1400 ग्राम तक होता है हमारी स्पाइनल कॉर्ड जो होती है वो 25 से 30 ग्राम तक होती है हमारा जो हाल्ट होता है वो 200 से 300 ग्राम तक होता है और हमारा जो लेफ्ट लंग होता है वो 325 से 425 ग्राम तक होता है और हमारा जो राइट लंग होता है वो 1500-400 ग्राम का होता है और जो हमारा लेवर होता है वो 1500-1800 ग्राम का होता है और जो हमारा स्प्लीन होता है वो 125-180 ग्राम तक होता है और अगर देखा जाये तो हमारी एक किड्नी 125-500 ग्राम तक होती है और हमारा जो प्रोस्टेट होता है वो 15-30 ग्राम तक होता है और जो हम यसे 25 ग सोता है और हमारी आपको आज की वीडियो अची को अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक नहीं कर दिचेगा और हमारे चैनल को सबस्क्राइब वीडियो लाता रहूँगा अगर आप में को सब्सक्राइब करेंगे में कमेंट करके जरूर बतेगा कि आपको वीडियो में कौन सा पार्ट जारा अच्छा लगा जिसके बारे में आपको नहीं पता था तो मिलते हैं अगली वीडियो में